नमस्कार, मैं रमिष सर्मा, लाइन्स इंगलिस हार सेकंडरे स्कूल टीपी नगेर कॉर्बा का प्रिंसिपल कॉर्बा डिस्ट्रिक्ट आर्टिस्ट एस्सोसियेशन का को सध्यक्ष और साथ ही आपको बता दूँ कि मैं सौ क्या तोर पे कह लिजिए या प्रोफेशनली कह लिजिए मैं एक एंकर एक्चली बात ये है कि अभी कुछ दिन पहले, कुछ महिना पहले कहना चाहिए मुझे पाइल्स जिसको हिंदी में बाबासीर कहते हैं बाबासीर हो गया था, जिससे मैं बहुत ज़्यादा ग्रसित था आप फिसास नहीं करेंगे, इतना ज़्यादा दुखदाई रोग है ये कि इस्वर करे किसी दूसमान को भी ये रोगना हो मुझे बहुत कश्ट होता था मैं टॉइलेट जाने के लिए घर घबर आता था और इतना ज़्यादा तकलीफ होती थी मुझे कि मुझे ऐसा लगता था कि नौबात ही ना आये टॉइलेट जाने के लेकिन एक दिन और कई बार मैंने डॉक्टर से भी चेक अप कराया डॉक्टर्स को भी दिखाया लेकिन डॉक्टर मेडिसिन देते थे मलहम देते थे वो मैं यूज करता था लेकिन सारे जितने मेडिसिन थे मलहम थे सारे निगर थक एक दिन अचानक मेरी मुलाकात एक ऐसी सक्सियत से हुई है जो कोई परिचेक महताज नहीं है आप उन्हें भली भाती जानते होंगे वो हैं वाइस ऑप इंडिया फेम मुहमद जाकिर हुसेन भाई जिन्होंने मुझे रहीम भाई का पता बताया और रहीम भाई से मेरी बात करवाई जो की कटगोरा में निवास रत हैं उन से गुजारिश की कि इन्हें ऐसी सिकायत है ऐसे सब परिसानी है इनका कोई इलाज हो तो बताईए उन्होंने बिना किसी स्वार्थ के मेरे लिए तीन पुडिया बनाया और स्वैम बस के द्वारा भीजवा दिये जाकिर भाई के द्वारा मुझे प्राप्त कुआ तीनों पुडिया और मैंने उन तीनों पुडिया को जैसे जैसे रहीम भाई ने बताया था वैसे वैसे खाया तीन दिन का खुराक था वो तीनों दिन मैंने उसे दही में फेट कर सुबह खाली पेट में खाया और उसका जो परिणाम निकला वो किसी चमतकार से कम नहीं था इतना जबरदस्त परिणाम कि मैं आपका और बता दूँ कि एक ऐसा रोग है जो एक बार होने के बाद बार बार होता है लेकिन रहिम भाई जो कि मेरे जिन्दगी में फरिस्ता बन कराया है उन्होंने मुझे जब दवाई दी मैंने जब इसका सेवन किया उसके बाद से आज तक मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुए ऐसी कोई समस्या नहीं हुए मैं उनके और उनके परिवारवानों के उज्जोल भविस्रिक की काम ना करता हूँ इस्वरों के उनको सुक्ष सांती सम्रिद्धी ऐस्वरी वैभो सभी कुछ प्रता करें धन्यवाद करें